तो भाई लोगों इंडिया में सबसे ज़्यदा एक्साइट एलेक्ट्रिक कार के लिए अगर कोई है तो वो है इंडिया का मिल्डर क्लास आदमी और इंडिया में कोई भी एलेक्ट्रिक कार लॉंच होती है तो वो इतनी जादा महगी होती है जैसे 15-20 लाख रुपे के बीच में कि उसे लेने से पहले 12 नवार सोचना पठता है तो दोस्तो एक ऐसी कमपनी है जिसने इंडियन मार्केट में एक ऐसी लेक्टिक का लॉंच है और ये एक ऐसी गाड़ी है जिसे इंडिया का हर एक लास का आदमी खरीच सकता है और ये कार एक ऐसी बैक से भी territorial में आप और इस गाड़ी के अंदर आपको चार सीडिंग केपिसिटी वो भी अच्छी खासी स्पेस में देखने के लिए मिल जाती है और गाड़ी की लेंथ है 2950 mm और गाड़ी का वजन है 740 kg और इस छोटी सी गाड़ी के अंदर जो मोटर लगी है जो इस गाड़ी को पावर देती है वो लगबग 1.5 kW की मोटर लगी हुई है जो की सिर्फ रेर वील को ही पावर देती है और गाड़ी की टॉप स्पीड है लगबग 50 सिले के 55 km प्रती घंटेगी और गाड़ी की बैटरी के बारें बात करें तो इसमें लगी हुई है 60 W 100 AM की बैटरी और इस गाड़ी में आपको एक प्लस पॉंट भी देखने लिए मिलता है तो उसे जानने से पहले अगर आप वीडियो पे नए है तो वीडियो को लाइक कीजिगा चैनल को जूलू सब्स्क्राइब कीजिएगा तो बात करें प्लस पॉंट के बारे में तो वह प्लस पॉंट है इस गाड़ी के अंदर तो बात करें गाड़ी के इंटियर के बारे में कंपनी नहीं इसको काफी जड़ा डीसेंट रखने की कोशिश की है तो यहां पर आपको देखने लिए मिल जाता है सेवन इंच का टेस्क्रीन एंडर आटो प्ले एपल कार प्ले तू स्पीकर और रेर में आपको एक गाड़ी का इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर है वो भी आपको फुली डिजिटल देही देखने के लिए मिलेगा तो अब बात करते हैं क्या रखी गई है इस इलेक्रिक कार की कीमत और कहां पर यह लॉंच हुई है तो इस गाड़ी की जो कीमत रखी गई है वो है लगबग एक 10,000 रुपे से लेकर 1,50,000 रुपे तक और यह गाड़ी अभी रिसेंटली होलसेल मार्केट अलिबावा पे अवेलेबल है और आप चाहें तो इंडिया में आपको उसको खरीद के और इंपोर्ट करा सकते हैं तो वीडियो में बस अतना ही था वीडियो अच्छी लोगी तो